post office में अकाउंट खुलवाना है तो इन दोनों में डिफरेंस समझ लेना। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक और post office savings account, हमें लगता है कि दोनों ही अकाउंट सेम है, बट दोनों ही अकाउंट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो गलती से भी गलत अकाउंट मत ओपन करवा लेना, क्योंकि जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है हम उसमें मैक्सिमम 2 लाख रुपए तक की डिपॉजिट कर सकते हैं। बाकी हम post office savings account की बात करें तो यहाँ पर हम मैक्सिमम कितने रुपए भी डिपॉजिट कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा, बस आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट्स में पूछना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुलकित मदान और स्वागत है आप सभी का Focus Path में। IPPB यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो हमें 3 टाइप के सेविंग्स अकाउंट ऑफर करता है, digital savings account, regular savings account और Basic savings account. यहाँ पर जो Regular savings account और जो Basic savings account है ये बिल्कुल सेम ही है, बस इसमें डिफरेंस ये है कि जो आपका Basic savings account है यहाँ पर आप महीने में सिर्फ 4 बार ही पैसा निकाल सकते हो। अब आप बोलोगे कि इनमें कोई डिफरेंस नहीं है तो यहाँ पर ये अलग से अकाउंट क्यों बनाया गया? तो देखो, सरकार यहाँ पर BSBD यानी बेसिक सेविंग बैंक डिपॉजिट और हम बोले तो जनधन खाता को सरकार यहाँ पर प्रमोट करती है, तो इसीलिए यहाँ पर इनको एक अलग से ऑप्शन लाना पड़ा। तो यहाँ पर Basic savings account और Regular savings account एक ही है, बस यहाँ पर डिफरेंस यही है कि आप Basic savings account में सिर्फ 4 बार कैश विड्रॉ कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम regular savings account, digital savings account और यहाँ पर हम post office account को कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास IPPB यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के 2 अकाउंट है, रेगुलर अकाउंट और डिजिटल अकाउंट, और दूसरी तरफ हमारे पास post office का सेविंग्स बैंक अकाउंट है। तो हम तीनों ही अकाउंट को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले अगर हम अकाउंट ओपनिंग की बात करें तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के रेगुलर अकाउंट में हम ऑनलाइन अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते, हमें ब्रांच विजिट करके अकाउंट ओपन करवाना होगा और अकाउंट ओपनिंग के लिए आपकी एज 10 साल से ज्यादा होनी चाहिए। और वही हम डिजिटल अकाउंट की बात करें तो इसे आप ऑनलाइन ओपन करवा सकते हैं, इसके लिए आपकी एज 18 साल से ज्यादा होनी चाहिए। और वहीं हम पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की बात करें तो इस अकाउंट को आप ऑनलाइन ओपन नहीं करवा सकते, आपको ब्रांच विजिट करके ये अकाउंट ओपन करवाना होगा और आपकी एज 10 साल से ज्यादा होनी चाहिए। तो सेकंड पॉइंट यहाँ पर यह आता है कि कौन सा bank account zero balance account है। तो यहाँ पर अगर हम रेगुलर अकाउंट की बात करें तो ये एक 0 balance account है, डिजिटल अकाउंट भी एक 0 balance account है। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की तो ये एक 0 balance account नहीं है, यहाँ पर आपको कम से कम 500 रुपए मेंटेन करने होते हैं। उसके बाद थर्ड पॉइंट हम यहाँ पर ये डिस्कस करेंगे कि अकाउंट खुलवाते टाइम इनिशियल डिपॉजिट कितना करना होता है। तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का जो रेगुलर अकाउंट है ये एक 0 balance account है, तो यहाँ पर हमें इनिशियल डिपॉजिट कुछ नहीं करना होता। डिजिटल अकाउंट भी एक 0 balance account है, तो यहाँ पर भी इनिशियल डिपॉजिट नहीं करना होता। पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक में 500 रुपए मेंटेन करके रखने होते हैं, तो यहाँ पर इनिशियल डिपॉजिट भी 500 रुपए है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यह आता है कि बैंक अकाउंट में कितने पैसे मैक्सिमम रख सकते हैं। तो रेगुलर अकाउंट में आप 2 लाख रुपए से ज्यादा नहीं रख सकते। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के डिजिटल अकाउंट में आप 1 लाख रुपए से ज्यादा नहीं रख सकते। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की तो यहाँ पर आप अपनी मर्जी के हिसाब से कितने मर्जी रुपए रख सकते हैं, इधर कोई लिमिट नहीं है। उसके बाद बात करें कि डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की कि अकाउंट खुलवाते वक्त कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, तो तीनों ही अकाउंट में आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड रिक्वायर्ड होता है। उसके बाद हम बात करें KYC की, तो जो आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का रेगुलर अकाउंट है ये अकाउंट आपको ब्रांच विजिट करने के बाद ही खुलता है, तो यहाँ पर आपकी KYC automatically हो जाती है। और वहीं हम बात करें इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के डिजिटल अकाउंट की, तो यहाँ पर हमें इस अकाउंट की केवाईसी करवानी होती है क्योंकि ये एक डिजिटल अकाउंट है, इसे आपने घर बैठे बैठे ऑनलाइन ही ओपन किया है, तो इसकी केवाईसी कराने के लिए आपको ब्रांच विजिट करना होता है। और दूसरी तरफ हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो यहाँ पर भी आपकी केवाईसी ऑटोमेटिकली हो जाती है क्योंकि ये अकाउंट भी आपका ब्रांच विजिट होने के बाद ही खुलता है। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास ये आता है कि नॉमिनेशन फैसिलिटी का। तो यहाँ पर आपको तीनों ही बैंक अकाउंट में नॉमिनेशन फैसिलिटी मिल जाती है। नॉमिनी बनाने का फायदा यह है कि मान लीजिए इनकेस कल को कुछ आपको हो जाता है तो आपका जो बैंक अकाउंट में बचा हुआ पैसा है वो आपके नॉमिनी को मिल जाता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है इंटरेस्ट रेट का। तो यहाँ पर हम इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के रेगुलर अकाउंट की बात करें तो अगर आपका बैलेंस 0 से लेके 1 लाख रुपए तक है तो यहाँ पर आपको 2% का इंटरेस्ट रेट मिलता है। और अगर आपका बैलेंस 1 लाख से लेके 2 लाख तक है तो आपको यहाँ पर 2.25% का इंटरेस्ट रेट मिलता है। और वहीं हम बात करें इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के डिजिटल अकाउंट की, तो यहाँ पर आपको एनुअली 2% का इंटरेस्ट रेट मिलता है। अब हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो यहाँ पर आपको 4% का इंटरेस्ट रेट मिलता है। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें डेबिट कार्ड की, तो यहाँ पर आपको इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के रेगुलर अकाउंट में आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है जिसकी फीस है 25 रुपीज। और यही हम बात करें इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के डिजिटल अकाउंट की, तो यहाँ पर भी आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है, इसकी फीस भी है 25 रुपीज। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो यहाँ पर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है जिसकी फीस है 125 रुपए प्लस जीएसटी। अब हम बात करें एटीएम विड्रॉल लिमिट की, तो यहाँ पर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के रेगुलर अकाउंट और डिजिटल अकाउंट में हमें फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं मिलता, हमें यहाँ पर वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है, तो हम यहाँ पर एटीएम से ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो हमें यहाँ पर फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है, तो हम यहाँ पर एटीएम से ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। अगर हम post office के अलावा किसी और बैंक के एटीएम से ट्रांजेक्शन करेंगे तो हमें मंथली 3 ट्रांजेक्शन फ्री मिलती है अगर हम मेट्रो सिटी में रहते हैं। अगर हम नॉन मेट्रो सिटी में रहते हैं तो हमें मंथली 5 ट्रांजेक्शन फ्री मिलती है। उसके बाद हम बात करें चेकबुक की, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के दोनों ही अकाउंट, रेगुलर अकाउंट और डिजिटल अकाउंट में हमें चेकबुक नहीं मिलती। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो हमें यहाँ पर चेकबुक welcome kit में नहीं मिलती, बट यहाँ पर हम चेकबुक की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। उसके बाद हम बात करें ज्वाइंट अकाउंट की, क्या हम ज्वाइंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के दोनों ही अकाउंट, रेगुलर अकाउंट और डिजिटल अकाउंट में हम ज्वाइंट अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो यहाँ पर ज्वाइंट अकाउंट खुलवाना अलाउड है। उसके बाद हम बात करें कुछ मेंटेनेंस चार्जेस की, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के दोनों ही अकाउंट में कोई भी मेंटेनेंस चार्ज नहीं लगता। और वहीं पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक में हमें 100 रुपीज पर ईयर पे करने होते हैं मेंटेनेंस चार्ज के। उसके बाद हम बात करें एसएमएस चार्जेस की, तो यहाँ पर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के दोनों ही अकाउंट, रेगुलर अकाउंट और डिजिटल अकाउंट में हमें 10 रुपये क्वार्टरली पे करने होते हैं एसएमएस चार्जेस के। और वहीं हम बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक की, तो यहाँ पर एसएमएस चार्जेस की सर्विस फ्री है। लास्ट में मैं आपको एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन और देना चाहूंगा जो एप्लीकेबल है आपके IPPB यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के रेगुलर अकाउंट पे। यहाँ पर मैं डिजिटल अकाउंट की बात नहीं कर रहा, यहाँ पर मैं सिर्फ रेगुलर अकाउंट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर जो रेगुलर अकाउंट है इसमें आपको पता है कि आप 2 लाख रुपए से ज़्यादा पैसे डिपॉजिट नहीं कर सकते।
अगर कोई पर्सन 2 लाख रुपए से ज़्यादा पैसे डिपॉजिट करना चाहे तब क्या होगा? तब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिलेगा कि आप अपना अकाउंट लिंक कर सकते हैं post office savings account के साथ। मान लीजिए आपने 4 लाख रुपए डिपॉजिट कराने, वो भी IPPB के रेगुलर अकाउंट में, बट लिमिट तो यहाँ पर 2 लाख रुपए की है। तब यहाँ पर होगा क्या कि आपके 2 लाख रुपए तो आपके रेगुलर अकाउंट में रहेंगे, बाकी के जो 2 लाख रुपए वो ऑटो स्वीप हो जाएंगे, वो आपके post office savings account में आ जाएंगे। मतलब यहाँ पर अगर आप सबसे पहले रेगुलर अकाउंट खुलवाते हैं और आप चाहते हैं कि 2 लाख रुपए से ज़्यादा पैसे रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक सेकंड अकाउंट खुलवाना पड़ेगा जो कि है post office savings account. यहाँ पर आपको ऑटो स्वीप की फैसिलिटी मिल जाएगी। मतलब कि अगर आप 2 लाख रुपए से ज़्यादा जितने भी पैसे रखेंगे, जो 2 लाख रुपए की ऊपर की अमाउंट होगी वो आपकी post office savings account में आ जाएगी। इसे हम बोलते हैं ऑटो स्वीप फैसिलिटी। तो यहाँ पर देखो, इस अकाउंट को खुलवाने का कोई फायदा मुझे लगता नहीं, क्योंकि अगर आपको 2 लाख रुपए ज़्यादा पैसे रखने तो इसके लिए आपको 2 अकाउंट खुलवाने पड़ेंगे। आप सीधा सीधा ही post office का सेविंग्स अकाउंट खुलवा सकते हैं, क्योंकि अगर आप post office का सेविंग्स अकाउंट खुलवाएंगे तो यहाँ पर आपके पास कोई भी लिमिट नहीं है, आप अपनी मर्जी के हिसाब से कितने मर्जी रुपए यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा मिलेगा। तो ये था तीनों ही अकाउंट के बीच में एक डिटेल कंपेरिजन। बाकी अगर आप एक स्टूडेंट हो और बेसिक बैंकिंग फैसिलिटी चाहते हो तो आप IPPB के डिजिटल अकाउंट की तरफ जा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So this is the end of the video. अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। Thanks and thank you all.